Hello friends, welcome to my channel foodwithsisters. आज मैं आपको बताने वाली हूँ मिक्स दाल के ढोकले। आइए शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैंने one and half cup rice ली हैं। ये खिचड़ी वाले नॉर्मल राइस हैं। इसके बाद मैंने इसमें वन कप मूंग दाल डाली है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें वन कप चना दाल एंड उसके बाद हम डालेंगे इसमें वन कप उड़द की दाल। आप कोई भी वन कप का या वन बाउल का मेज़रमेंट ले सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से वॉश करेंगे। इसको थ्री टू फोर टाइम अच्छे से वॉश करना है। इसका जो वाइट वाइट पाउडर होता है वो अच्छे से निकल जाए। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसको हम सोक करेंगे। इसको फोर टू फाइव आवर्स आपको पानी में भिगो के रखना है ताकि दाल की जो दालें हैं वो अच्छे से फूल जाएं। और इसमें जो वाटर है वो आप दाल राइस आपकी जो क्वांटिटी है उससे थोड़ा ज़्यादा ही रखें, क्योंकि पानी दाल एंड राइस जो है वो पानी को सोक करती हैं। अब इसको हम सोक करके रखेंगे फोर टू फाइव आवर्स के लिए। देखिए चार फोर टू फाइव आवर्स के बाद देखिए दाल कैसे अच्छे से फूल गई है। आपको फिंगर्स नेल से ही आपको आइडिया लग जाएगा। अब हम इसको हम ग्राइंड करेंगे। इसको हम थोड़ा जार में ट्रांसफ़र करेंगे एंड उसको हम इसको एकदम महीन नहीं पीसेंगे, इसको हम दरदरा पीसेंगे। और इसमें अगर आपको, मैंने इसे बिल्कुल भी पानी नहीं लिया है, पानी निकाल के इसको मैंने ग्राइंड किया है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके जार में ये अच्छे से नहीं पीस रहा है तो आप इसमें एक दो चम्मच पानी डाल सकते हैं और इसको अच्छे से पीस सकते हैं। इसको हमें एकदम महीन नहीं पीसना है, जैसे आपकी सूजी का दाना होता है दरदरा, इस तरह से पीसना है। देखिए इस तरह से मैंने सब दाल और राइस को पीस लिया है और इसको मैंने एक स्टील के बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है ताकि हमें ये अच्छे से फेंटने में आ जाए। या आपके पास जो भी बर्तन हो आप उसमें इसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब इसको थोड़ा हम अपने स्पून की हेल्प से इसको थोड़ा चलाएंगे। इसके बाद मैंने इसमें one tablespoon ginger and green chilli का पेस्ट बनाया था, वो डाला है। अब इसमें मैंने फोर फोर टी स्पून हींग पाउडर डाला है। उसके बाद हम इसमें half and half teaspoon हल्दी powder and half teaspoon sugar डालेंगे। शुगर से जो है इसमें टेस्ट का बैलेंस रहेगा, इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब इसको अच्छे से हम मिला देंगे। वन और टू मिनट इसको अच्छे से फेंटेंगे ताकि ये थोड़ा फ्लफ़ी हो जाए।
अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा पानी क्योंकि हमें थोड़ा थिक लग रहा है। एंड अगर आपको आपका बैटर थिक नहीं लग रहा है तो आप इसमें पानी ऐड मत कीजिए। मुझे ये बैटर थोड़ा थिक लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड करूँगी। हमारा जो इडली का बैटर होता है उस कंसिस्टेंसी में हमें हमारा बैटर चाहिए। इसको हम हाफ एन आवर रेस्ट के लिए रखेंगे ताकि इसकी दाल जो है वो अच्छे से फूल जाए। देखिए अच्छे से इसका थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून बेसन। आपके पास जो भी बेसन हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी टू टेबल स्पून सूजी। आपके पास जो भी सूजी हो, एकदम महीन वाली या थोड़ी मोटी वाली, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे क्योंकि हमने स्टार्टिंग में इसमें बहुत थोड़ा ही सॉल्ट ऐड किया था। मैंने हाफ़ टी स्पून इसमें सॉल्ट ऐड किया है और इसमें थोड़ा वाटर ऐड करेंगे क्योंकि ये काफ़ी थिक लग रहा है। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहे। लम्स रहेंगे तो हमारे ढोकले बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। देखिए मुझे इसमें थोड़ा पानी और कम लग रहा है, मैंने थोड़ा उसमें और ऐड करके और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि एकदम जो हमारा इडली का जो बैटर होता है उसकी तरह ये हो जाए। देखिए अब हम अब हम इसको एक प्लेट में सेट करेंगे। मेरे पास ये एल्यूमिनियम की प्लेट थी, इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको ग्रीस कर दिया है। इसको चारों तरफ अच्छे से ऑयल लगा दिया है। अब जो हमारा बैटर है उसको हम एक छोटे से बाउल में हाफ बैटर जो है वो ट्रांसफ़र कर लेंगे, जितना हमारे उस प्लेट में सेट हो जाए। इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून इनो डाला है। इनो डालते ही तुरंत थोड़ा सा पानी डाला है ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो जाए। देखिए अब इसको आपको अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपका बैटर ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा तो कहीं फ्लफ़ी बनेगा और कहीं बहुत एकदम ठोस बनेगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये एकदम ही आपको पता चल जाएगा कि एकदम फ्लफ़ी हो गया और ये डालने के लिए रेडी हो गया है। देखिए कितना सा फ्लफ़ी हो गया, अच्छे से आपको एकदम हल्का हल्का दिख रहा होगा। ये अच्छे से मिक्स हो गया। हम जो एल्यूमिनियम की प्लेट हमें जो ग्रीस की थी हम उसमें मिक्स करके इसको डाल देंगे। जितना बैटर आपकी प्लेट में आता है आप उतना डाल सकते हैं। इसको चारों तरफ अच्छे से फैलाएं एंड इसको थोड़ा टैप टैप कर दें ताकि अच्छे से सेट हो जाए प्लेट में। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा चॉप्ड कोरिएंडर डाला है, फिर थोड़ा सा ब्लैक पेपर डालूंगी मैं इसके ऊपर। कि अब ये रेडी हो गया है हमारा स्टीम करने के लिए। मैंने ऑलरेडी कढ़ाई में पानी रख दिया था बॉईल होने के लिए। देखिए अब अच्छे से बॉईल हो गया है। इसमें जो हमारी ढोकले की प्लेट थी वो हम इसमें रख देंगे। इसको हम मीडियम फ्लेम पे मिनिमम एट टू टेन मिनट्स को अच्छे से पकाएंगे। देखिए हमारे एट टू टेन मिनट हो गया है। अब इसको नाइफ़ की हेल्प से इसको चेक कर लेंगे कि हमारा पका है कि नहीं। अगर आप नाइफ़ एकदम क्लीन आता है तो ये अच्छे से पक गया है। मेरा नाइफ़ एकदम क्लीन है। अब इसको हम बाहर निकाल के थोड़ा ठंडा करेंगे।
आप हल्के हाथों से इसको देख सकते हैं, अगर ये ठंडा हो गया है तो नाइफ़ के हेल्प से आप पहले इसकी किनारी को थोड़ा अलग कीजिए ताकि ये आसानी से निकल जाए। अब इसको आपको जिस भी शेप में आपको इसको कट करना हो आप कट कर सकते हैं। मैंने स्क्वायर शेप में कट किया है और ये काफ़ी आसानी से कट हो जाता है। आप चाहें अगर आप इसमें ऊपर से और कोई ऑयल या एक्स्ट्रा तड़का यूज़ नहीं कर करना चाहते हैं तो आप इसको इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी काफ़ी टेस्टी लगेंगे। और अगर आपको इसके ऊपर कोई तड़का या फ्लेवर देना है तो आप वो भी कर सकते हैं। देखिए कितने आसानी से कट रहे हैं और आपका नाइफ़ भी एकदम क्लीन है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट बना है और देखिए प्लेट से कितनी जल्दी ही निकल गया है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है। देखिए अब मैं इसके ऊपर एक तड़का बना रही हूँ। इसमें मैंने टू टेबल स्पून ऑयल लिया है, उसमें फाइव टू सिक्स मैंने करी लीव्स लिए हैं, पिंच ऑफ राई लिया है और वन फोर टी स्पून मैंने हींग पाउडर डाला है। एक छोटी सी रेड मिर्ची को मैंने तोड़ के डाला है। अभी तड़का रेडी हो गया है, इसको आप अपने ढोकले के ऊपर डालिए और इस ढोकले का मज़ा लीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो please like share and subscribe my channel. Thank you, bye bye.